आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, दिन भर की तमाम बड़ी खबरों पे आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सोनल। आज आपको ऐसे खबरों से रूबरू कराएंगे जो पॉलिटिक्स की सियासत के पन्नों पर एक नया इतिहास बनाते चलते हैं। पद रहे या न रहे, लेकिन मैं जनसंघर्ष यात्रा का समापन करते हुए क्या बोल गए सचिन पायलट। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट ने राजस्थान में अपनी ही सरकार के खिलाफ जनसंघर्ष यात्रा का ऐलान किया था। सोमवार यानी 15 मई को यात्रा का पांचवा और अंतिम दिन था। इस दौरान पायलट ने कहा कि मेरे काम करने के तरीके पर, मेरी निष्ठा पर मेरे दूर विरोधी भी उंगली नहीं उठा सकते। मैं किसी पद पर रहूं या नहीं रहूं, मैं राजस्थान के लोगों की सेवा अंतिम सांस तक करता रहूंगा। मैं डरने वाला नहीं हूं। राजस्थान कांग्रेस इकाई के पूर्व अध्यक्ष सचिन पायलट ने कहा कि इस महीने के अंत में यदि तीनों मांगे नहीं मानी गई तो युवाओं के लिए भ्रष्टाचार के खिलाफ पूरे राज्य में आंदोलन करूंगा। हम गांव में हर जगह लोगों के साथ पैदल चलेंगे। कभी मैंने किसी पर इल्जाम नहीं लगाया, किसी के खिलाफ बुरा शब्द नहीं बोला। आप मुझे गाली दो, आरोप लगाओ, मुझे कोई चिंता नहीं। जनता ही जनार्दन होती है। जिन बच्चों के पेपर कैंसिल हो गए वो निराश होते हैं, लेकिन इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। पायलट ने आगे कहा कि मेरे मुद्दे को जनता का समर्थन प्राप्त हुआ है। मैं एक वादा करना चाहता हूं कि मैं लंबे समय से सियासत में हूं, यात्रा में बहुत साथी साथ चल रहे हैं और कहना चाहता हूं कि इस अंतिम सांस तक राज्य की जनता की सेवा करता रहूंगा। राजनीति केवल पद के लिए नहीं होती, जो भी कुर्बानी देनी पड़े तो मैं दूंगा। उन्होंने कहा कि हमारी मांग है जो पेपर लीक पीड़ित है उन्हें मुआवजा दिया जाए, आरपीएस को भंग किया जाए, नए सिरे से चयन प्रक्रिया निर्धारित हो, वसुंधरा सरकार के खिलाफ लगे आरोपों की जांच करवाई जाए। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। शिंदे सरकार के बारे में अजित पवार की यह बात सुनकर शरद पवार के भी उड़ गए होश। ये कभी रातों रात बीजेपी के साथ हाथ मिला लेते हैं तो कभी ईवीएम पर सवाल उठाने वालों की बोलती बंद कर देते हैं, तो कभी पीएम मोदी की तारीफ कर जाते हैं, तो कभी शरद पवार के इस्तीफे को सही बताते हैं। अब इनकी गतिविधियों को देखकर तो मन में एक ही सवाल आता है कि आखिर ये चाहते क्या है। अब बीजेपी के साथ जाकर सरकार बनाई तो लगा शायद इनका सीएम बनने का ख्वाब हो। जब पीएम मोदी की तारीफ की तो लगा अब शायद बीजेपी का दामन थामेंगे। वहीं जब शरद पवार इस्ती के इस्तीफे को उचित बताया तो लगा शायद अब NCP की बागडोर संभालना चाहते हैं। फिर साहब ने खुद मीडिया के सामने बयान दे डाला कि I am not interested for NCP chief post. तो फिर अब हम नहीं कहेंगे कि साहब आप चाहते क्या है, जरा कुछ खुलकर बताएंगे। उम्मीद है कि इतना सब कुछ पढ़ लेने के बाद अब तक आप समझ ही गए होंगे कि हम किसकी बात करने जा रहे हैं। दरअसल हम NCP नेता अजित पवार की बात करने जा रहे हैं। पवार साहब अनवरत ऐसे बयान दिए जा रहे हैं जिससे उनकी अविश्वसनीयता मिट्टी में मिल सकती है। यकीन ना हो तो आप खुद ही नीचे लगे ट्वीट में देखिए कि साहब क्या कह रहे हैं, अजित पवार क्या कह रहे हैं कि अगर शिंदे गुट के 16 विधायकों की सदस्यता भी रद्द कर दी जाए तो मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूं कि यह सरकार प्रदेश में यथावत बनी रहेगी। अब इनके इस बयान को आप क्या कहेंगे? जहां एक तरफ इनके ज्येष्ठ भ्राता शरद पवार आगामी लोकसभा चुनाव के आलोक में विपक्षी एकता की नौका पर सवार होकर बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोलने में जुटी है, तो वही इनके अनुज शिंदे की तरफदारी कर रहे हैं। बीते रविवार को ही महाराष्ट्र में महाविकास आघाड़ी के नेताओं की बैठक हुई, जिसमें सभी का पूरे जोश खरोश के साथ यही कहना है कि कर्नाटक में हुई कांग्रेस की जीत महज कांग्रेस की जीत नहीं बल्कि पूरे विपक्षी बिरादरी की जीत है। सभी उत्साहित है, लेकिन ऐसी सूरत में आखिर बीजेपी का पक्ष लेकर अजित पवार क्या कहना चाह रहे हैं, आखिर उनके दिमाग में क्या चल रहा है, क्या वो महाराष्ट्र में किसी बड़े सियासी तूफान का आगाज करने जा रहे हैं, ये तो फिलहाल आने वाला वक्त ही बताएगा। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। सिद्धारमैया के साथ अधिकतर विधायक जल्द घोषित किए जा सकते हैं कर्नाटक के सीएम। कर्नाटक में कांग्रेस विधायक दल का नेता यानी अगला मुख्यमंत्री चुनने को लेकर अब तक मंथन का दौर जारी है। यहां नवनिर्वाचित विधायकों की राय जानने के बाद तीनों पर्यवेक्षकों ने सोमवार को पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से मुलाकात की और ऐसे में पूरी निगाहें पार्टी आलाकमान पर टिक गई है। कांग्रेस से जुड़े शीर्ष सूत्रों ने बताया कि अधिकतर विधायक सिद्धारमैया के पक्ष में है और ऐसे में जल्द ही उन्हें मुख्यमंत्री बनाए जाने की घोषणा की जा सकती है। दरअसल कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कर्नाटक में कांग्रेस विधायक दल सीएलपी का नेता चुनने के लिए वरिष्ठ नेता सुनील सुशील कुमार शिंदे, जितेंद्र सिंह और दीपक बाबरिया को पर्यवेक्षक नियुक्त किया था। तीनों पर्यवेक्षकों ने पार्टी के नवनिर्वाचित विधायकों से अलग-अलग बताकर उनकी राय जानी थी। ये तीनों पर्यवेक्षक सोमवार शाम खड़गे के आवास पर पहुंचे और अपनी रिपोर्ट सौंप दी। ऐसे ही दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराएंगे। तब तक बने रहिए MNS NEWS के साथ। नमस्कार।
ये है MNS NEWS नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.